स्टार किट और पेपराजीज के फेवरिट ओरहान अवातरामनी और ओरी को लाइमलाइट में बने रहना बखू भी आता है स्टार किट्स के बीच ओरी खास पॉप्यूलर है बॉलिवर्ड स्टार्स के साथ औरी की तस्वीरे सोशल मीडिया पर अक्सर देखने को मिलती है जिनमें वो पार्टी करते हुए नदर आते है ऐसे में लोगों के बीच ये सवाल अब तक कई बार उठ चुका है कि आफिर औरी काम क्या करते है वो इतने पॉप्यलर क्यूं है इस राज से औरी ने अब खुद परदा उठा दिया है वहीं अब औरी ने अपनी कमाई का खुलाजा किया है औरी ने बताया कि वो लोगों में खुशिया बाटने का काम करते है फोप्स इंडिया को दिये इंटरवीव में औरी ने बताया कि अभी मेरा फोकस खुशी का पैगाम देना है इसे मुझे इवेंट्स अटेंड करने का मौका मिलता है जिसमें लोग और मैं दोनों खुश होते हैं इवेंट्स में अपीरेंस करना मेरी कमाई का में जरीया है लोग मुझे शादियों में बलाते हैं वो इसके लिए 15 से 30 लाख रुपे तक खुशी खुशी दे देते हैं औरी कहते हैं कि वो मुझे इन शादियों का हिस्सा एक मेहमान नहीं बल्कि एक दोस्त दूले की पहचान का शक्स या किसी और के रूप में बनाना चाहते हैं इससे पहले औरी ने वताया था कि उन्हें फोटो खिचवाने के पैसे मिलते हैं सलमान खान के शो बिग बॉस सत्रहे में औरी ने कहा था इवेंट्स में फोटो खिचवा कर उन्हें पोस्ट करने के लिए 20 से 30 लाग रुपे मिलते हैं सलमान कहते हैं एक किलेटी इंडिया को चाहिए कि औरी करता क्या है ये तो मुझे भी जानना है इसके जवाब में औरी कहते हैं मुझे पैसे नहीं मिलते पर बहुत लोग मुझे फोन करते हैं मेरे मैनेजर को फोन करते हैं वो कहते हैं उनके पास पांच मैनेजर है ये सुनकर सलमान खान भी शौक्ड हो जाते हैं वतादे कि ओरी एक बिजनिसमेन के बेटे हैं और पेशे से सोशल एक्स्टिविस्ट और एक ट्रेंड एनिमेटर हैं ओरी का जन्म मुंबई में हुआ है लेकिन अब उनकी फैमिली अमेरिका में है सोशल मीडिया रिपोर्ट्स की मताबिक ओरी मुंबई की सोशल आइट के तौर पर जाने जाते हैं और हान कई बड़े ब्रेंड्स के साथ जोड़े हुए हैं उन्होंने सारा अली खान के साथ ही अपनी ग्रेजिविशन की पढ़ाई की है ख़वरों की माने तो ओरी रिलैंस रिटेल के स्पेशल प्रोजेक्ट डिविजन को लीड कर रहे हैं जोकि इंटर्नेशनल कॉलिबरेशन और इंडियन फैशन इंडस्ट्री को आगे बढ़ाने की ब्लानिंग में लगा है सिर्फ कपड़े ही नहीं औरी के हेरस्टैल भी एकदम हटके होते हैं वहीं अपने ड्रेसिंग स्टैल के साथ भी वो एक्सपीरिमेंट करते दिखते हैं औरी के ड्रेसिंग और स्टैल के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं